दोस्तों, हम आज की वीडियो में बात करेंगे socialskills पर कि क्यों कुछ लोग अपनी ज़िंदगी में socialskills नहीं सीख पाते। उनको नहीं समझ में आता कि बिज़नेस कैसे चलता है, या फिर मुझे जॉब में जो जो मेरा वर्क प्लेस है जहाँ पर मैं काम करता हूँ वहाँ पर मुझे लोगों के साथ कितना घुलना मिलना है, कितना फासला रखना है, क्या बाउंड्रीज़ बनानी है, कैसे रिलेशनशिप्स बनाने हैं, कैसे इंटरेक्शन करना है, लोगों को समझ में नहीं आता। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि क्यों कुछ लोग जो उनकी वर्क प्लेस होती है वहाँ पर कुछ उनसे ऐसी हरकतें हो जाती हैं कि जिससे उनकी नौकरी को, उनके इमेज को नुकसान पहुँचता है। क्यों कुछ लोग अपने बिज़नेस में कुछ ऐसे फैसले ले लेते हैं, कुछ ऐसी हरकतें कर बैठते हैं जिससे उनके बिज़नेस को शदीद नुकसान होता है। कहाँ पर किसके साथ मुझे कितना डीपली कनेक्ट होना है और किसके साथ मुझे सिर्फ सलाम दुआ रखनी है, ये वाली जो स्किल है ना, ये बहुत से लोगों में मिसिंग होती है। socialskills अमूमन उन लोगों में बहुत मिसिंग होती हैं जिन घरों में वालिदैन बहुत कंट्रोलिंग होते हैं या अब्यूज़िव होते हैं। बच्चा जब ऐसे इन्वायरमेंट में रहता है ना जहाँ पर अब्यूज़ हो, जहाँ पर वालिदैन कंट्रोल करते हों, जहाँ पर नार्सिसिज्म हो या जहाँ पर trauma हो, जनरेशनल trauma हो, तो वहाँ पर बच्चे का दिमाग ना फाइट फ्लाइट मोड में रहता है, सर्वाइवल मोड में रहता है, अलर्ट रहता है वो बच्चा। ऐसा बच्चा socialskills नहीं सीख पाता, क्योंकि socialskills सीखने के लिए किसी भी बच्चे का उसके नर्वस सिस्टम का ना काम डाउन होना बहुत ज़रूरी है, यानी कि रिलैक्स होना बहुत ज़रूरी है। जब बच्चे का नर्वस सिस्टम रिलैक्स नहीं होता तो बचपन में जब वो कल्चर सीख रहा होता है, ज़बान सीख रहा होता है, इंसानों के साथ बात करने की, दुनिया में चलने के तरीके सीख रहा होता है, तो वो जो टाइम है ना वो उसका मिस हो जाता है, क्योंकि उस टाइम पर उसका ब्रेन सर्वाइवल मोड में होता है, उसके घर में अलग ही ड्रामे चल रहे होते हैं। उन ड्रामों से निपटने के लिए ना उसका ब्रेन हर time defence mechanism, different mechanisms जो है ना वो लेकर आता है। तो वो जो socialskills वाला टाइम होता है ना, जो सीखने का वक्त होता है, वो उस बच्चे के हाथ से चला जाता है। और फिर ये वो बच्चा होता है जब वो बड़ा होता है तो वो लिमरेंस का शिकार होता है, ख़याली दुनिया में रहता है, उसको समझ में नहीं आता कि वो क्यों इस किस्म के दोस्तों को, क्यों इस किस्म के लोगों को अपनी ज़िंदगी में अट्रैक्ट कर रहा है जो उसकी ज़िंदगी में कोई वैल्यू ऐड नहीं कर रहे। वो लोग जिन्हें वो अपना दोस्त समझता है, उनके साथ अपनी डीप फीलिंग्स शेयर करता है, कुछ अरसे बाद उसको पता लगता है कि वही उसकी पीठ में छुरा घोंप कर चले गए, या फिर उसके ख़िलाफ़ साजिश कर रहे हैं, या फिर उसका फ़ायदा उठा रहे हैं, उसका मजाक उड़ा रहे हैं। वो बच्चे जो बचपन में अपने वालिदैन के साथ अपने जज्बात नहीं शेयर कर पाते, उनके साथ इमोशनल कनेक्शन नहीं बना पाते, या जिन्हें वालिदैन से वो मोहब्बत नहीं मिलती, अनकंडीशनल वो प्यार, वो वक्त, वो तवज्जो, तो ऐसे बच्चे जब बड़े होते हैं ना, एडल्ट लाइफ में जाते हैं, तो वो हर उस इंसान के साथ जिससे वो मिलते हैं वो डीप कनेक्शन बनाने की कोशिश करते हैं। ये बात बहुत गहरी है, याद रखिएगा कि ऐसा बच्चा जिसे बचपन में अपने माँ बाप के साथ इमोशनल कनेक्शन बनाने का मौका नहीं मिलता ना, तो वो बड़ा होकर पूरी दुनिया के साथ इमोशनल कनेक्शन बनाता है, क्योंकि सोशल स्किल उसने सीखी नहीं, ब्रेन ने सोशल स्किल नहीं सीखी, उस टाइम पर वो सर्वाइवल मोड में था। बच्चे ने कुछ सीखा नहीं, उसको पता नहीं कि भाई दुनिया जो है ना वो socialskills पर चलती है। इमोशनल बॉन्ड आप सिर्फ या तो वालदैन के साथ बनाते हैं या बहन भाइयों के साथ बनाते हैं या अपने पार्टनर और बच्चों के साथ बनाते हैं। लेकिन चूँकि वालदैन और बहन भाई वाला पार्ट मिसिंग था, तो वो जो बच्चा होता है वो अब दुनिया में जिस इंसान से भी मिलता है ना, वो उसके साथ इमोशनली इन्वॉल्व हो जाता है या फिर उस पर बहुत ज़्यादा भरोसा करने लगता है, क्योंकि उसके पास सोशल स्किल वाला जो डब्बा है ना दिमाग में, वो खाली है, उसमें कोई इंस्ट्रूमेंट्स नहीं है, उसमें कोई आलात नहीं पड़े, वो खाली है वो डब्बा socialskills वाला। और यही वजह है कि दुनिया चलती है socialskills पर। आप जब दुनिया में लोगों से इंटरेक्ट करते हैं ना, तो आप उनके साथ जज्बाती नहीं होते। आपने बिजनेस करना है किसी के साथ तो आप उसके साथ इमोशनल कनेक्शन नहीं बनाओगे, आप अपने सारे इमोशन साइड पे रख के काम की बात करोगे। आप अपने वर्क प्लेस पे जहाँ पर आप काम कर रहे हो, जॉब कर रहे हो, अपने दुखड़े नहीं रोगे अपने कुलीग के साथ या अफेयर नहीं करोगे, क्योंकि आपको पता ही मेरी काम की जगह है, यहाँ मैं काम करने आता हूँ और ये लोग सिर्फ मेरे कलीग्स हैं, कोवर्कर्स हैं, इनके साथ मैं तालियां मार सकता हूँ, बातचीत कर सकता हूँ, लेकिन इनके साथ मैं अपने डीप इमोशंस नहीं शेयर कर सकता। मेरे घर में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, ये इनको बताना ज़रूरी नहीं है। तो ऐसा इंसान जो है ना, उसके पास ये स्किल नहीं होती है, मिसिंग होती है। तो वो क्या करता है, वो ऐसे लोगों के साथ अपने इमोशंस शेयर करना शुरू कर देता है जिनके साथ आप सिर्फ socialskills की बुनियाद पर चलते हैं दुनिया में, कि जहाँ पर इमोशंस की ज़रूरत ही नहीं है। दुनिया में 90% अगर किसी चीज़ की ज़रूरत है ना आपको चलने के लिए, तो वो socialskills हैं, जिसमें आपको लेन देन, बॉडी लैंग्वेज आपको पता होना चाहिए कि कहाँ किसके साथ कितनी बात करनी है। 10% आपके डीप इमोशनल कनेक्शंस होते हैं जो आप हर किसी के साथ, हर ऐरे गैरे के साथ नहीं बनाते कि कोई भी आपको इंटरनेट पर, फेसबुक पर मिल गया और आपको अच्छा लगा, आपने चार बातें की और आप डीपली उसके साथ कनेक्टेड हो गए। ये वही लोग होते हैं जो इंटरनेट पर चैट में या ईमेल्स में डीपली कनेक्टेड होते हैं, क्योंकि ये अपने घर वालों से कनेक्टेड नहीं है, इनके पास socialskills नहीं है, इनको पता ही नहीं है भाई कि दुनिया 90% सिर्फ लेन देन है, ट्रांजैक्शंस हैं। तू कितना करेगा मैं उतना करूँगा, तू अपनी हद में रह, मैं अपनी हद में, मेरे काम की बात कर, मैं तेरे काम की बात करूँगा। दुनिया में सारे ये रिलेशनशिप्स हैं जो कि सोशल स्किल कहलाती है ना, इसी को तो socialskills कहते हैं कि आपको पता होना चाहिए ना कोई मेरे बाउंड्री क्रॉस करे, ना मैं किसी को नुकसान पहुंचाऊं। सोशल और एंटी सोशल में क्या फ़र्क होता है? एंटी सोशल वो है जो दूसरों को नुकसान पहुंचाता है, दूसरों को तकलीफ देता है और उनसे फ़ायदा लेता है। सोशल वो इंसान है जो ना दूसरों को नुकसान पहुंचाने देता है और ना ही पहुंचाता है। ये फ़र्क है सोशल और एंटी सोशल में, ये फ़र्क है एक एजुकेटेड एम्पैथ में और नार्सिसिस्ट में। तो आपको ना ये बात सबसे पहले एक्नॉलेज करनी चाहिए कि मेरे पास socialskills नहीं है, इसलिए मुझे हर किसी से मोहब्बत हो जाती है, मैं हर किसी से इमोशनल हो जाता हूँ, लोग मेरा फ़ायदा उठाते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं मैं नहीं सीख सका कि दुनिया चलती कैसे है, दुनिया में मामलात कैसे चलते हैं। वो मिसिंग है, वो स्किल मिसिंग रह गई। वालदैन को ख़ुद भी शायद उनके पास भी नहीं होंगी वो स्किल्स, तो वो आपको भी नहीं सिखा सके। वो खुद अपनी एक फैंटेसी वर्ल्ड में रहते थे, उन्होंने आपको भी एक फैंटेसी वर्ल्ड में रखा कंट्रोल करने के लिए। तो अभी टाइम आ चुका है कि आप एक्नॉलेज करें इस बात को कि मेरे पास socialskills नहीं है, क्योंकि बचपन में मैं नहीं सीख सका, मेरा ब्रेन सर्वाइवल मोड में था, और अब मुझे गौर करना है कि कहाँ कहाँ मुझसे गलती हो रही है, कहाँ कहाँ मैं चीज़ें बेहतर कर सकता हूँ, और किधर मुझे ज़रूरत है अपनी गलतियों को सुधारने की, बाउंड्रीज़ बनाने की। अब ये जो वीडियो है ये जनरल वीडियो है, यहाँ पर चूँकि हर इंसान का केस मुख्तलिफ है, हर इंसान के एक्सपीरियंसेस मुख्तलिफ है, उसके जज्बात मुख्तलिफ हैं, तो जब मैं उसको जानूंगी समझूंगी तो ही मैं उसे बता सकूँगी कि कहाँ क्या कमी है, कहाँ क्या बेहतर हो सकता है, कहाँ पर वो पीपल प्लीज़र है, कहाँ वो बाउंड्री नहीं बनाता, कहाँ पर उसका trauma है। तो हर इंसान का trauma मुख्तलिफ है, इसलिए आपको या तो किसी एक्सपर्ट की हेल्प लेनी चाहिए, कोई थेरेपिस्ट, कोई कंसल्टेंट, कोई लाइफ कोच, जो भी, ठीक है, या फिर आप खुद पढ़ना शुरू करें अपने इश्यूज़ पर। अगर आप देखें आपकी फैमिली में है trauma, पैटर्न्स रिपीट हो रहे हैं नार्सिसिज्म के या कुछ भी, तो पढ़ना शुरू करें, अपने आप को एजुकेट करें और बहुत स्लोली ग्रेजुअली सीखें कि कैसे आपने अपने पुराने नज़रियात को बदलना है, कैसे आपने अपने कलीग्स के साथ बाउंड्री ड्रॉ करनी है, कैसे आपने अपने इमोशंस को प्रोसेस करना है और उन्हें दूसरों के साथ खाम खा में शेयर नहीं करना, कैसे आपने अपनी एक बाउंड्री बनानी है, एक हद बनानी है। ये बहुत लंबी जर्नी है, बहुत कॉम्प्लेक्स जर्नी है, जिसको किसी भी वीडियो में मैं क्या कोई भी बयान नहीं कर सकता। लेकिन मैंने आपको यहाँ पर एक टेम्पलेट दे दिया, एक सरसरी टेम्पलेट दे दिया, और उस टेम्पलेट में अब आप फिक्स करें अपना केस, आप देखें आप कैसे इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, कैसे किसी की हेल्प ले सकते हैं, और कैसे वो socialskills जो आप नहीं सीख सके एक बच्चा होने की हैसियत से उन्हें बेहतर कर सकते हैं। बहुत से लोगों को ना trauma होता है पैसे कमाने का, वो नहीं कमा पाते, टैलेंट होता है, सब कुछ होता है उनके पास, लेकिन उन्हें समझ में ही नहीं आता कि मैं कैश कैसे करूं, मैं अपने टैलेंट को मोनेटाइज कैसे करूं, क्योंकि उनके पास स्किल्स नहीं होती, उनके पास socialskills नहीं होती, उनके पास मनी अर्निंग स्किल्स नहीं होती। तो थेरेपिस्ट हो गया या आपका कोच हो गया, वो आपके ब्लाइंड स्पॉट्स पकड़ता है और आपको बताता है कि ऐसे नहीं ऐसे करो, वैसे नहीं वैसे करो, ये वाला फार्मूला अप्लाई करो। तो बहुत से लोगों को रिलेशनशिप का trauma होता है, बहुत से लोगों को डिफरेंट चीज़ों को लेकर trauma है, और वो उस फील्ड में, उस जगह, अपनी ज़िंदगी के उस हिस्से में ना स्ट्रगल कर रहे होते हैं। तो वहाँ पर आपका थेरेपिस्ट या आपका कंसल्टेंट या फिर आपका जो लाइफ कोच है वो आपको समझाता है कि देखो ऐसे नहीं, इसको ऐसे करना है, यहाँ पर ये माइंडसेट चाहिए, यहाँ पर ये प्रैक्टिस चाहिए। तो ये वो चीज़ें हैं, ये वो टेम्पलेट है जो मैंने आपको दे दिया। अब आप गौर करें अपने ऊपर कि क्यों आपके पास socialskills नहीं हैं, क्योंकि दुनिया में जो 90% आपका इंटरेक्शन है ना लोगों के साथ, वो socialskills की बुनियाद पर है, इमोशंस की बुनियाद पर नहीं है। आप हर किसी के साथ क्लोज नहीं हो सकते, आप हर किसी के सामने अपना दिल खोल कर नहीं रख सकते, और आप रख रहे हैं दिल तो आप नुकसान कर रहे हैं ना। जहाँ बनना था कनेक्शन वहाँ नहीं बना, वहाँ पर अधूरापन रह गया, socialskills भी नहीं सीखी। तो अभी टाइम आ गया है कि जो इमोशनल कनेक्शन है ये अपने पार्टनर के लिए बचा कर रखो, अपने बच्चों के लिए बचा कर रखो, और दुनिया के साथ चलने के लिए socialskills सीखो कि दुनिया में कैसे चला जाता है, कैसे अपने हक के लिए बात की जाती है, कैसे अपने टैलेंट को मोनेटाइज किया जाता है, कैसे लोगों को शटअप कॉल दी जाती है, कैसे उन्हें ये बोला जाता है कि अपनी हद में रहो, क्रॉस मत करो बाउंड्री, कैसे उनके फजूलियात, उनकी बकवासियात को यस नहीं बोला जाता, कैसे उन्हें अपने आप को मैनिपुलेट करने से और अपना एडवांटेज लेने से रोका जाता है। ये सारी स्किल्स हैं, ये इल्म है सारा, और ये इल्म आप सीख सकते हैं। बस आप में चाह होनी चाहिए, आप में एक जज्बा होना चाहिए कि हाँ मुझे चेंज होना है, मुझे ये लाइफ नहीं पसंद, मुझे अपना बेहतर वर्जन बनना है, मुझे वो चीज़ें जो मैं नहीं सीख सका बचपन में, और आपके वालिदैन का कसूर नहीं है इसमें, वो जो आपको दे सकते थे अपनी नॉलेज के मुताबिक, जो वो कर सकते थे उन्होंने किया। अभी आप एक एडल्ट हैं, एटीन प्लस हैं आप, और आपको चाहिए कि आप अपने जो आपके फ्लॉज हैं, जो आपकी पेरेंटिंग है, वो आप अब आप खुद करें। आपको अपनी पेरेंटिंग अब खुद करनी होगी, आप बड़े हो गए हो, आप एडल्ट हो गए हो। तो एक बालिग और एक एडल्ट होने के नाते अपनी जिम्मेदारी लें, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लें और सोचें, गौर करें और कुछ इकदामात लें, प्रैक्टिकल स्टेप्स लें अपनी सोशल लाइफ को बेहतर बनाने के लिए। कैसे लोगों के साथ मिलना है, इंटरेक्ट करना है, ये सब एक इल्म है। और ये इल्म जो है ना, ये महज़ किताब से नहीं आता, ये अपने आप को पढ़ने से आता है, अपने एक्सपीरियंसेस को जानने से आता है, अपने पास्ट को टटोलने से आता है। तो आपको बेहतर तौर पर पता चलता है कि कहाँ क्या कमी रह गई और कहाँ अब मुझे उस कमी को बेहतर करना है, उस प्रॉब्लम को फिक्स करना है, उन इमोशंस को, उस दर्द को, अगर दर्द है आपको इमोशनल, उसे प्रोसेस करना है। उम्मीद करती हूँ कि मैं socialskills जैसे पेचीदा टॉपिक को, जो कि हर इंसान के लिए मुख्तलिफ है, थोड़ा बहुत बयान कर पाई होंगी। इंशाल्लाह इस पर मज़ीद आगे चलकर भी बात करेंगे। नेक्स्ट वीडियो मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you so much.